Hello and welcome to Desi Pataka. मैं हूँ आराधना आपके साथ बिग बॉस के घर के अंदर। priyanka ने ये क्या bol diya nimrit के लिए? भाई साहब, शर्म आ जाएगी nimrit को सुनकर। क्या कुछ हुआ है और क्या बोला है priyanka ने, चलिए आपको बताती हूँ। लेकिन उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। दोस्तों, bigg Boss के घर के अंदर nimrit Kaur Ahluwalia और priyanka का 36 का आंकड़ा है, ये सबको पता है। लेकिन हाल ही में घर के अंदर एकता कपूर आई थी। एकता ने आकर सबके ऑडिशंस लिए और ऐसे में उन्होंने nimrit को फाइनलाइज करा अपनी आने वाली फिल्म लव सेक्स और धोखा पार्ट 2 के लिए। और ऐसे में बीती रात priyanka अर्चना से बातचीत कर रही थी और यहाँ पर priyanka ने उस nimrit के लिए जो हर वक्त priyanka की बिचिंग करती है, ये कहती हुई नजर आई कि पता है अर्चना, जब nimrit को तू मुझसे कह रही थी ना कि तेरे को नहीं मिली, अ, फिल्म, तुझे बुरा नहीं लग रहा, तो पता है मेरे को दिल से खुशी हुई थी nimrit के लिए कि चलो यार, हम में से किसी को तो काम मिला, हम सब इतनी मेहनत कर रहे हैं इस घर के अंदर, यहाँ तक पहुँचे हैं, तो हम लोगों को काम तो मिलना शुरू हुआ। I was so happy for her, मैं दिल से खुश थी उसके लिए। मैंने जाकर उसको विश भी करा, हालाँकि मैंने जितनी खुशी से विश करा था उसका रिप्लाई वैसा नहीं था। मैं समझ गई थी उसको लग रहा होगा कहीं ना कहीं कि मैं ऊपरी तह से, ऊपरी सूखे मन से उसको विश कर रही हूँ, लेकिन मैं दिल से खुश थी। और मैं सच में चाहूँगी कि उसकी फिल्म सुपर डुपर हिट हो, क्योंकि मेरे अंदर ना कभी भी कंपटीशन की भावना नहीं रही किसी से। तो ऐसे में अर्चना कहती है तू बिल्कुल सही कह रही है, मैंने देखा है, मैं तुझे भी अपनी कोई दिल की बात बताती हूँ ना, तो जैसे यहाँ पर लोग हैं वो सुनते नहीं हैं किसी की, पर तू सुनती है, दिल से सुनती है। और सपोज जैसे मैं तुझसे कहा था कि यार मैं गाड़ी लूँगी, तो तूने ये नहीं कहा हाँ हाँ ये वो, पर तूने कहा हाँ हाँ लियो यार, मन तो मेरा भी है, देखती हूँ मैं भी लूँगी अगर हो पाया तो। पता है उससे पता चलता है कि सामने वाला कितना डाउन टू अर्थ है। वेल, मान गए priyanka को। nimrit के लिए भी priyanka के दिल में मैल नहीं है, इसका मतलब। आप क्या कहेंगे कमेंट्स में ज़रूर लिखें, वीडियो को लाइक और शेयर करें।